Hello friends, welcome to my channel Literary Love. Video शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे William Shakespeare की एक famous sonnet Let Me Not to the Marriage of True Minds के बारे में। इसे Shakespeare की Sonnet नंबर 116 भी कहा जाता है। ये Sonnet यूनिवर्सली उनकी मोस्ट फेमस और सेलिब्रेटेड Sonnet मानी जाती है। इसे 1590s में लिखा गया था, मगर पब्लिश 1609 में किया गया था। ये Sonnet थ्री क्वाट्रेन्स और वन कपलेट में बांटी गई है। इसकी राइमिंग स्कीम है A B A B C D C D E F E F G G. Friends, ये Sonnet एक लव पोएम है जहां पोइट सच्चे प्यार को बहुत ही ताकतवर मानता है। उसका मानना है कि ये सच्चा प्यार कभी बदलता नहीं है और मौत का भी इस पर कोई असर नहीं होता है। फ्रेंड्स, William Shakespeare को कौन नहीं जानता है। उनकी बर्थ 26 अप्रैल 1564 में हुई थी और उनकी डेथ 23 अप्रैल 1616 में हुई थी। वो एक एलिजाबेथन पोइट के साथ ही एक ड्रामेटिस्ट, एसेइस्ट और एक्टर भी थे। उन्होंने अपनी पूरी लाइफ टाइम में 37 प्लेज और 154 सोनेट्स लिखे हैं और इनके लिखे हुए सारे वर्क्स आज भी उतने ही पॉपुलर और फ्रेश हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम पोएम पर आते हैं और लाइन बाय लाइन इसे रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। Let me not to the marriage of true minds admit impediments, यानी मैं ये बात नहीं मानना चाहता हूँ कि जब दो लोग एक दूसरे से सच्चा प्यार करते हैं तो उनके बीच में कुछ आ सकता है। ये बात मैं नहीं मानूंगा, ऐसा नहीं हो सकता है। Love is not love which alters when it alteration finds, यानी वो प्यार प्यार नहीं है जो मुसीबत आने से या परेशानियां झेलने से बदल जाए या मुड़ जाए। सच्चे प्यार पर इन चीज़ों का कोई प्रभाव नहीं होता है। और bends with the remover to remove, और ना ही ये प्यार कभी कम होता है, चाहे कितना भी इसे कोई मिटाने की कोशिश करे, सच्चा प्यार कभी मिटता नहीं है और ना ही कभी कम होता है। Oh no, it is an ever fixed mark, नहीं, ये एक स्थिर निशान की तरह है, एक मार्क है जो कभी अपनी जगह से नहीं हिलता है। That looks on tempest and is never shaken, जो तूफानों में, आंधियों में कभी हिलता नहीं है अपनी जगह से, बल्कि उन तूफानों के सामने खड़े होकर उनसे नज़रें मिलाता है, उनसे लड़ता है। सच्चा प्यार बिल्कुल उस निशान की तरह है जो हमें हर मुश्किल, हर तूफान में रास्ता दिखाएगा।
It is the star to every wandering bark, यानी ये वो तारा है हर उस भटके हुए नाविक के लिए जो समुद्र में खो गया है, और ये तारा उसे रास्ता दिखाएगा। Whose worth's unknown although his height be taken, भले ही ये तारा हमसे बहुत दूर है, बहुत ऊंचाई पर है, मगर फिर भी इसकी कोई कीमत नहीं लगाई जा सकती, क्योंकि इसी तारे को देखकर वो नाविक वापस से रास्ते पर आएगा। प्यार भी बिल्कुल उस तारे की तरह है जो हर भटके हुए इंसान को रास्ता दिखाता है। यानी सच्चा प्यार ना ही कभी बदलता है, ना ही कभी झुकता है, बल्कि हमें और मजबूत करता है, हमें रास्ता दिखाता है। लव्स नॉट टाइम्स फूल, यानी प्यार को समय धोखा नहीं दे सकता है। प्यार समय की सीमाओं से आज़ाद है, सच्चे प्यार पर समय का कोई असर नहीं होता। Though rosy lips and cheeks within his bending sickle's compass come, मगर इंसान का शरीर समय के प्रभाव से नहीं बच सकता है। गुलाबी होंठ और गाल जो किसी की युवावस्था में उसकी खूबसूरती बढ़ाते थे, वो अब नहीं हैं। उनकी खूबसूरती खो गई है, ख़त्म हो गई है। और ये सब क्यों हुआ है? तो समय के कारण। Love alters not with his brief hours and weeks, यानी प्यार बदलता नहीं है चाहे कितने भी घंटे या हफ्ते बीत जाएं। प्यार हमेशा वैसा ही रहता है, वो कभी बदलता नहीं है। But bears it out even to the edge of doom, यानी प्यार हमेशा वैसा ही रहता है, मृत्यु का भी उस पर कोई असर नहीं होता है, वो बदलता नहीं है। यही सच्चे प्यार की ताकत है। If this be error and upon me proved, अगर जो भी मैंने कहा वो गलत है, उसमें सच्चाई नहीं है, और ये बात किसी ने साबित कर दी, यानी अगर किसी ने ये साबित कर दिया कि प्यार बदल जाता है, वो हमेशा वैसा नहीं रहता है, I never writ nor no man ever loved, तो मैंने कभी कोई कविता नहीं लिखी है, क्योंकि तब मेरी सारी कविताएं झूठी हो जाएंगी। मगर हमें ये भी मानना होगा कि किसी भी व्यक्ति ने कभी प्यार नहीं किया होगा, क्योंकि मेरा तो यही मानना है कि सच्चा प्यार हमेशा वैसा ही रहेगा, कभी बदलेगा नहीं। तो ये थी फ्रेंड्स William Shakespeare की sonnet number 116, let me not to the marriage of true minds.